हेलो प्रेंज माइन इम इस पायल आज आम इस वीडियो में एक्सोसाइज 6.2 का कोशिय नुबर थर्ड सॉल्फ करेंगे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें और अगर आप शेयरें पर नए हैं तो आपको सब्सक्राइब करें देन ब आपको थ्री फाइंड करने एंगल एगे जी एफ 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 जी इसमें एंगल क्या है हमार पास और फिगर फिगर हमार पास यह है देखिए आपको यह है एंगल है और आप पास गिवन क्या अब पहले सीडी के है एब पहले सीडी की है यह इंटरसेक नहीं होगी तो यह पहले उसके बाद इएफ पर परपेนडिकूलर है सीडी पर किस पास पे सीडी पर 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 पेंडिकूलर यह एफ पर यह ए यह ए अब आपको फाइंड करनें तीन एंगल जी इडी जी इडी मिन्स ये वाला एंगल और एंगल एजी इडी मिन्स ये वाला एंगल जी इफ जी इफ जी इफ वाला कॉन्स होगा ये वाला एंगल FGE FGE means यह वाला एंगल means आपको यह एंगल find करने हैं, देखें कैसे find करेंगे हमने solve करके रखते कर देखिए आपको according to question करना है AGE equal to GED क्यों होगा क्यों कि interior angle है जो अंदर side होगे वो एक दूसरे के equal होगे तो वो interior angle हो गए AEG AGE यह वाला और G E GED यह वाला और यह वाला अंदर होगे दूसरे क्या हो जाएंगे हमारे interior angle अब हमारे पास AGE 126 दे रखा है तो हम G E equal के क्या करतेंगे GED minus FE FF FED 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 19 है, यह हमारे पास कितना है यह इसके equal है ना, तो यह कितना होगा 126, 126 में से minus करेंगे तो हमारा यह वाल निकले आएगा G E F एंगल ओके First angle हमाने यह निकाल दिया AGE 126 दे रखा है और G E F इसमें से minus के 36 हो गया अब हम निकालना है F G E अब हम क्या करेंगे FED FED में से minus FE G E F कर दियंगे G E F 19 में से 36 माइनस करेंगे तो 54 यह निकल आगया हमारा Answer means हमार पास A E Sorry, AGE एंगल कितना होगा 126 एंगल G E F कितना होगा 36 और एंगल F G E कितना होगा 54 तो यह तीन एंगल निकाल लेता हमने जमको हमने निकाल दिये तो यह ता और यह इसके इक्वल था जो इसके इसके इक्वल कॉन सा था G E F यह एंगल इस एंगल के इक्वल था तो यह भी कितना होगा 126 तो यह ता question number 3 exercise 6.2 का Thanks हम और यह दिया हमने जिया किता हम आए एंगल कितना हमने जिए यह तो हमने